नोएडा की बात करते हैं अब ब्रेक के बाद, तो यहां पर cyber crime पुलिस ने मनी लॉन्ड्रिंग का डर दिखाकर डिजिटल अरेस्ट के 52 लाख रुपए की ठगी करने वाले शातिर साइबर अपराधी जमुना प्रसाद रावत को गिरफ्तार कर लिया। ये गिरफ्तारी हाथरस से इंटेलिजेंस की मदद से की गई। मामला 29 अगस्त को सामने आया, जब नोएडा में एक महिला डॉक्टर ने cyber crime थाने में शिकायत दर्ज कराई थी, जिसके बाद अब ये कार्रवाई की गई है।
अगस्त में एक निजी बैंक के कर्मचारी के साथ डिजिटल अरेस्ट की कार्रवाई करते हुए अपराध किया गया था। प्रकरण पुलिस के संज्ञान में आते ही इसमें अभियोग पंजीकृत किया गया तथा साइबर फ्रॉडस्टर्स के अकाउंट को फ्रीज कर दिया गया है। प्रकरण में फ्रीज किए गए रुपए को कोर्ट के माध्यम से रिलीज करवाने की कार्रवाई जारी है।
नेपाल सीमा से भारत में चाइनीज लहसुन तस्करी करने ले जाया जा रहा था। महाराजगंज में कस्टम विभाग ने बड़ी कार्रवाई करते हुए बड़ी मात्रा में चाइनीज लहसुन को नष्ट किया। इसके साथ चाइनीज आम और कीवी भी नष्ट किए गए हैं।
महाराजगंज में कस्टम विभाग ने बड़ा एक्शन लिया है। भारत नेपाल सीमा पर कस्टम विभाग ने नेपाल से तस्करी कर लाई गई 13 टन चाइनीज लहसुन, 1.5 टन चाइनीज आम के अलावा 3800 किलोग्राम चाइनीज कीवी को बरामद करने के बाद नष्ट कर दिया। नौतनवा इलाके में कस्टम विभाग की कार्रवाई से तस्करों के बीच हड़कंप मच गया।
बॉर्डर एरिया में पिछले 1-1.5 महीने में काफ़ी निवारक कार्रवाई की गई है। उसमें काफ़ी लहसुन सीज़ किया गया है जो चाइना से आया हुआ था, ऑफ रूट से स्मगल होकर के इंडिया में आ रहा था और इसको ऑनवर्ड ट्रांसपोर्टेशन करना था। तो इसमें PQ की रिपोर्ट आई है जिसमें इसको not fit for human consumption और प्रोहिबिटेड बताया गया है, इसीलिए इसको डिस्ट्रक्शन करवाया जा रहा है।
चाइनीज लहसुन के बारे में कहा जाता है कि इसमें मौजूद फंगस से गंभीर बीमारियां हो सकती हैं। साथ ही चाइनीज लहसुन में कीटनाशकों का स्तर भी काफी ज्यादा है। कीड़ों से बचाने के लिए इस पर मिथाइल ब्रोमाइड का भी इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से इस लहसुन को खाने से पेट की बीमारियां जैसे अल्सर, इन्फेक्शन आदि होने का खतरा रहता है। इस जहरीले लहसुन के सेवन से किडनी से जुड़ी बीमारियां हो जाती हैं। चाइनीज लहसुन देसी लहसुन के मुकाबले सस्ता होता है, इसलिए बैन होने के बावजूद ज्यादा मुनाफा कमाने के चक्कर में तस्कर इसे बाजार तक ले आते हैं।
फिलहाल तो अभी चाइनीज़ और कीवी और चाइनीज़ आम, कीवी और लहसुन तीनों कमोडिटी हैं जिसका डिस्ट्रक्शन करवाया जा रहा है।
चीनी लहसुन को आसानी से पहचाना जा सकता है। चीनी लहसुनों का रंग हल्का सफेद और हल्का गुलाबी होता है। वहीं देसी लहसुन की बात करें तो ये आकार में छोटे होते हैं और उनका रंग सफेद या फिर क्रीम कलर का होता है। एक तरफ जहां देसी लहसुन की गंध तेज होती है तो चाइनीज लहसुन की गंध हल्की होती है। भारत में लहसुन की कीमत ज्यादा है। कुछ दिनों से नेपाल के रास्ते चाइनीज लहसुन के बड़े पैमाने पर तस्करी शुरू हो गई थी। महाराजगंज से news 18 के लिए आशीष कुमार शुक्ला की रिपोर्ट।
तो इन्हीं तमाम खबरों के साथ यहां पर रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक से लौटेंगे तो देखेंगे उत्तर प्रदेश उत्तराखंड टॉप 100।